राधे राधे दोस्तों, khushi ki rasoi में आपका स्वागत है।
सो गाइस, आज हम बनाएंगे agast ke phool ki sabji। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में बने रहिए, क्योंकि सभी लोग नहीं जानते हैं कि अगस्त का फूल होता क्या है। तो ये फूल कार्तिक के महीने में पेड़ में फरता है और ये फूल की सब्जी कार्तिक में खाई जाती है और बहुत ही शुभ माना गया है इस फूल की सब्जी खाने को। तो इस तरीके से आप अगस्त के फूल की सब्जी बनाएंगे तो बहुत अच्छी लगेगी, जिस तरीके से मैं यहाँ पर बनाने जा रही हूँ। तो अगस्त के फूल को लेना है और इसके डंठल को काट करके हटा देना है। जो ग्रीन ग्रीन डंठल है उसे काट करके आपको बिल्कुल हटा देना है और फिर एक बर्तन में आपको महीन महीन काट लेना है। जैसे आप सब्जियां काटते हो उसी तरीके से महीन महीन काट लीजिए। और नेक्स्ट प्रोसेस में फिर से हमें उसी तरीके से सारे डंठल हटा के पूरा साग हमें काट लेना है, मतलब पूरा फूल हमें काट करके ले लेना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। तो फटाफट हम इसे काट करके ले लेते हैं। और यहाँ ध्यान दें कि आप पहले ही फूल को वॉश ना करें, काटने के बाद ही वॉश करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। और इसकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, अगर आप एक बार बना के ट्राई करोगे तो आपको पसंद आएगी। तो आप देख पा रहे हो किस तरीके से हम इसके फूल को काट रहे हैं और काट करके ले लेंगे। इसी तरीके से सारा फूल हम काट लेते हैं फटाफट। और आगे चल के मैं इसकी पत्तियां भी आपको दिखाने वाली हूँ कि अगस्त के फूल की पत्तियां कैसे होती हैं। तो आप देख पा रहे हो अगस्त के फूल की पत्ती कुछ जैसे सहीजन की पत्ती होती है, कुछ कुछ उस तरीके से अगस्त के फूल की भी पत्तियां होती हैं। तो गाइस, सारा फूल हमने काट करके ले लिया है। अब इसको तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि इसके जो भी डस्ट है वो निकल के बाहर हो जाए। तीन से चार पानी हमने वॉश करके ले लिया है और इसके सारे डस्ट निकल चुके हैं। अब हम चलते हैं साथ में ही इसके आलू ले लेते हैं, मीडियम साइज़ में कटी हुई वॉश करके लिया है आलू को हमने। फिर दो मीडियम साइज़ के टमाटर, एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई, लहसुन कटा हुआ आधा पोटी और साथ में ही हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग। सभी चीज़ों को वॉश करके अच्छे से हमने काट करके महीन महीन ले लिया है। अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल और तेल को होने देंगे लाल। तो गाइस, हमने सरसों का तेल डाल दिया करीब पचास ग्राम करीब इतने में। और तेल जब लाल हो जाए तो उसमें हरी मिर्च हम ऐड कर देंगे। हरी मिर्च ऐड करने के बाद जब मिर्च थोड़ा सा लाल हो जाए तो उसमें हमें लहसुन की कलियां ऐड कर देनी है जो हमने काट करके रखी है।
और इस दोनों को अच्छी तरीके से हमें लाल होने देना है। तो इसको रेड होने का हमें वेट करना है। <coughs> जब ये अच्छे से रेड हो जाए, आप देख पा रहे हो अच्छी तरीके से लहसुन भी रेड हो गया है। तो अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और प्याज ऐड करने के बाद प्याज को भी ब्राउन होने तक वेट करेंगे। तो लाइट ब्राउन होने तक का हमें वेट करना है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। तो यहाँ आप देख पाओगे वीडियो में सारा। तो गाइस इस तरीके से सब्ज़ी बना के खाइए, बहुत स्वादिष्ट लगेगी। जो इसकी कड़वाहट होती है वो भी नहीं आएगी इस तरीके से अगर आप सब्ज़ी बनाओगे तो। जब प्याज लाल हो जाए तो उसमें टमाटर ऐड कर दीजिए। टमाटर के साथ ही थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दीजिए ताकि टमाटर हमारा जल्दी गल जाए। तो नमक ऐड करने से टमाटर जल्दी गल जाता है। इसी के साथ थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर दीजिए। दोनों ही चीज़ों को अच्छे से चला लीजिए और चलाने के बाद इसे करीबन थोड़ा सा इसमें पानी डाल दीजिए, फिर फाइव मिनट के लिए ढक करके इसे पकने दीजिए। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी हमने ऐड कर दिया है ताकि प्याज और न जले। और उसके बाद हमने पाँच मिनट के लिए ढक दिया था। ढकने के बाद आप देख रहे हो टमाटर का लुक चेंज हो चुका है और टमाटर हमारे गल गए हैं। तो अब क्या करना है हमें, इसमें टमाटर को हमने मिक्स कर दिया है। अब थोड़ा सा हमें पहले सब्जी मसाला इसमें ऐड करना है। इसी के साथ काश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा ऐड करना है। एकदम ऑप्शनल है, केवल कलर के लिए हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। इसी के बाद हम इसमें थोड़ा सा दो चुटकी करीब गरम मसाला ऐड करेंगे। तो गरम मसाला हमने घर पर बनाया है तो बहुत थोड़ा सा हम यूज़ करते हैं और दो लोगों के लिए केवल सब्ज़ी बना रहे हैं तो इस वजह से और थोड़ा सा, तो आप उसी हिसाब से गरम मसाला ऐड करिए जिस हिसाब से आपके घर में लोग हों। तो आप देख पा रहे हो हमने सभी चीज़ों को मिला करके अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, करीब एक मिनट तक आप भून लीजिए और भूनने के बाद इसमें आलू ऐड कर दीजिए। आलू को भी एक से दो मिनट तक आप इसी में पका लीजिए क्योंकि इसका पानी सूख चुका है, इसमें तेल तेल बचा हुआ है और जो टमाटर का पानी, तो आप इसे एक से दो मिनट जब चला लोगे तो आलू थोड़ा सा मॉइस्चर बदल देगा, अपना मॉइस्चर हो जाएगी आलू। तो आप देख पा रहे हो किस तरीके से आलू एक से दो मिनट हमने चला ली है और अच्छे से कलर भी चेंज हो गया है आलू का। अब हम चलते हैं इसी में फूल को ऐड कर देते हैं। सारा फूल हमें इसमें ऐड कर देना है और ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरीके से हमें चला लेना है।
तो अभी कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि और प्रोसेस इसमें बाकी है, अभी आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो हमने अच्छी तरीके से चला करके ले लिया है। तो हमने चला ली है और चलाने के बाद इसे करीब 10 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे ढक करके पकने दिया है। 10 मिनट बाद आप इसे खोल के देखोगे तो बहुत अच्छी तरीके से सब्जी का कलर और लुक चेंज हो गया है। देख लेते हैं आलू पकी है या नहीं। अगर नहीं पकी है तो एक बार और ढक करके रख देंगे। तो अभी आलू थोड़ा सा कम पकी हुई है तो फाइव मिनट के लिए इसे फिर से लो मीडियम फ्लेम पे ढक करके रख देते हैं। फाइव मीडियम बाद आप देखते हो, सॉरी फाइव मिनट बाद आप देखते हो तो अच्छे से सब्जी हमारी पक गई है। आपको मैं आलू काट करके दिखा देती हूँ। तो बहुत अच्छी तरीके से सब्जी पक करके रेडी है। अब इसे क्या करना है, थोड़ा सा ये भुनाई माँगता है तो इसको हमें हाई फ्लेम पे भून लेना है या मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। आप जैसे टाइम हो वैसा भून करके इसको ले लें। तो इसका पानी जब तक एकदम सूख ना जाए तब तक हमें इसको भूनना है। तो आप देख पाओगे जब पानी सूख जाएगा तो इसमें तेल छोड़ देगा। थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड कर देंगे पकने के बाद। इससे क्या होगा, आपकी सब्जी में जो कड़वाहट होती है फूल में, वो कड़वाहट एकदम से चली जाती है। तो थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड कर दिया और अमचूर पाउडर का टेस्ट सब्जी में बहुत अच्छा आता है। और उसके बाद इसको अच्छी तरीके से भून लेना है। जैसा कि मैंने बताया कि तेल जब तक ना छोड़ दे इसको अच्छे से भून लीजिए। अब भूनने के बाद गैस को कर दीजिए ऑफ और ऑफ करने के बाद गर्मा गर्म करिए सर्व। आप चाहें तो दाल चावल सब्जी रोटी साथ में खा सकते हैं, आप चाहे तो केवल चावल के साथ खा सकते हैं, आप चाहे तो केवल रोटी या पराठे के साथ। बहुत टेस्टी लगती है ये सब्जी। हो सके तो एक बार बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। आप इसका लुक देख पा रहे हो पास से कितना प्यारा आ रहा है। जितना अच्छा ये दिख रहा है उतना अच्छा ये खाने में भी लगता है। तो और बहुत शुभ भी माना गया है कार्तिक में खाना। तो गर्मा गर्म सब्जी को हम कर लेते हैं सर्व और इसको टेस्टी टेस्टी खाते हैं। रोटी के साथ, पराठे के साथ या तो पूड़े के साथ या चावल के साथ, किसी भी साथ आप इस सब्जी को एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। सो गाइस, आज की रेसिपी हमारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि जो हमारे नए नए अपडेट्स हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंचते रहें। तो धनिया पत्ती से हमने कर दिया था थोड़ा सा डेकोरेट और आप देख रहे हो धनिया पत्ती किसी भी चीज़ में डालो तो फ्रेशनेस एक्स्ट्रा बढ़ जाती है। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी एक बार ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।